बिहार बोर्ड क्लास 12 का तो उसी का एक चैप्टर है प्रोज सेक्षन से मतलब की गद्य वाले भाग से चैप्टर का नाम है रोज और यह लिखा हुआ है सच्चीदा नंद हीरा नंद वातस्यायन अग्ये सौट फॉर्म में आप इनको अग्ये कर सकते हैं ठीक है बाकी आप इनको सच्चीदा नहीरा नंद वातसयायन अग्ये इनका पूरा नाम है तो चलिए हमेशा की तरह सुरू करते हैं सबसे पहले लेखक के बारे में जानते हैं लेखक कौन थे क्या थे ये सब कुछ लिखा हुआ है आपकी बुक में तो आप चाहे तो वहाँ से भी इसको पर सकते हैं ठीक है लेखक का जनम हुआ था 7 मार्च 1911 भी को और इनका जो निधन हो गई थी इनकी इनका जो मिर्तु हो गया था वो हो गया था 4 अप्रेल 1987 को ठीक है जनम इनका कहा हुआ था कशेया कूशी नगर उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में एक जगह है कूशी नगर वही पे इनका जनम हुआ था माता पिता की अगर बात करें तो माता का नाम था व्यंती देवी और पिता जो थे इनके डॉक्टर् घीरा नंद सास्त्री ये पूरा तत्तो वेता थे ठीक है पूरा तत्तो वेता क्या होता है आप मुझको कमेंट करो ठीक है वैसे देखो ये इतिहास से रिलेट्टड कोई एक वर्ड है ठीक है ओके तो पता लगाओ इसके बारे में सिक्षा क्या होती है इनकी जो सिक्षा है वो मतलब क्या रही कैसे रही ठीक है तो अगर सुरुवाती सिक्षा की बात करें तो सुरुवाती सिक्षा जो है वो तो इनकी घड़ पे ही रही ठीक है बाकी 1925 में पंजाब विश्व विद्याले से इन्होंने मैट्रिक किया 1927 में म बी ये किया और एम में भी इनोंने लाहोर से ही किया ठीक है लाहोर जैसे कि आपको पता है अभी प्रेजेंट डेल लाहोर जो है पाकिस्तान में पड़ता है उस समय के ये मतलब की 1929-30 जो है उस समय तो वो सबकुछ भारत ही था ओकी भासा की बात करे तो भाई भासा विद थ शंस्क्रीत अंग्रेजी हिंदी के तो एकदम अच्छे खासे जनकार थे इसके अलामे फार्सी तमिल भी इनको वासित आती थी और इसके अलामे भी और भी बहुत सारी भासा जानते थे दुनिया में अगर आप सफल होना चाहते हो तो एक आसान सा तरीका है ये आपके पास बहुत सारी भासाओं का नौलेज होना चाहिए बहुत ज़रूरी है लेंग्विज स्किल आपके लिए इनकी अभीरुची की बात करें किस चीज में इनको इंटरेस्ट था तो इनको इंटरेस्ट था बागवानी में परियतन में फोटोग्राफी में हस्त कला सिल्प कला ठी ठीक है जब आपका किसी चीज में इंटरेस्ट होता है तो आप उसको पूरे दिल से करते हो ठीक है तो ये चीज होता है अगर इनके खडीतियों की बात करें मतलब जो इनकी लिखी हुई रचनाय है तो एक इनकी रचनाय है छोड़ा हुआ रास्ता बड़ा ही इंपॉटें कि मैंने इसमें महत्वपुर्ण रचनाओ को ही शामिल किया है शेकर एक यूनिक तो मौस्ट इंपॉर्टेंट है इसके लिए ये जाने जाते है अग्ये ठीक है उत्तर प्रियदर्सी एकनाटक है शदा नीरा और अंतरा अंतरा याद रखिएगा अंतरा भी इंपॉर्टें आगे चलते हैं तो रबिंदर नाथ ठाकुर जो है इन्होंने लिखा था गोडा ठीक है गोडा गोडा नहीं है गोडा और इसका इन्होंने हिंदी में ट्रांसलेट किया था रबिंदर नाथ ठाकुर के रचना गोडा को तो आपसे एक्जैम में पूछा जा सकता है कि रबि गोडा का इन्होंने अनुबाद किया था नव आगे चलते हैं और बात करते हैं समरी की समरी इस तरीके से हम लिखते हैं कि आप उसको एक्जाम में लिख सकते हैं accurate उसी तरीके से कोई दिक्वत नहीं है एक्जाम में लिखने में ओके लेकिन अभी कभी अब उपाय करना पड़ेगा तुम लुगों का ठीक है ना ऐसे भागते हो जिस दिन पकड़े जाओगे ना उस दिन बताएंगे ओके नव अब देखो, समड़ी देखो आगे भागना नहीं है ओके। यह कहानी है सबसे पहले चीज क्या है कि यह कहानी है ठीक है ना रोज जो है पूछा जायेगा आपसे परिक्षा में कि रोज जो है यह गद्दे की कौन सी यह साहित्य की कौन सी विद्या है तो ध्यान डखिएगा साहित की बहुत साड़ी विद्याएं होती हैं कहानी, कविता, नाटक, निबंध, ललित निबंध, यात्रा विदिता यह सब कुछ साहित की विद्याएं होती है तो ये कौन सी विद्या उसकी कहानी है तो ये जो कहानी है रोज ये अग्ये के द्वारा लिखी गई जो भी आप मतलब एकदम चर्चित कहानیا नहीं का मतलब जो भी इनोंने लिखा है कहानी अगर उसमे नाम खोजोगे तो उसमें ये आपका मतलब रोज का भी नाम आपको मिल जाएगा ठीक है? इसमें लेखक ने क्या किया है? किसमें लेखक ने दिखाया है कि किस तरीके से कोई इनसान जो है वो वातावरन परिस्थिती के कारण जो उस पे प्रभाव पड़ता है उस प्रभाव के कारण वो इनसान बदल जाता है आपने अकसर अपने आसपास में देखा होगा कि कुछ लोग ऐसे होंगे जो आज से कुछ दिन पहले जो है बहुत मतलब की बदमासी करते होंगे बहुत चंचल होंगे और परिस्थितियां कुछ ऐसी हो गई होगी कि बात में वो जो है एकदम से सुजर गए होंगे तो कुछ इसी तरीके का यहाँ पे भी स्थिति है एक ग्रिहिनी हाउश वाइफ का यहाँ पे चरित्र चितरन किया गया है यहाँ पे बताया गया है सब कुछ की किस तरीके से परिस्थीतियों के प्रभाव में आके उसको बदलना पड़ा, ठीक है? परिस्थीतियों ने बदल दिया उसको, ठीक है? इस कहानी की प्रमुख पात्र मालती है, ठीक है? और ये मालती जो है ये लेखक के दूर के रिस्ते की बहन है, खुद की बहन ठीक है, डारेक्ट कोई बहन का रिस्ता नहीं है लेकिन दूर के रिस्ते से बहन लगती है और मालती से मिलने के लिए जो है ये लेखक जो है हमारे ये पैदल चल करके उसके घर पे पहुंचते हैं, ठीक है चैप्टर पूरा पढ़ लेना, ओके तो इसे मिलने के लिए क्या करते हैं ये पैदल चलके उसके घड़ पे पहुँचते हैं और लेखक मालती को शक्खी कहना ज़्यादा पशंद करते हैं शक्की इसलिए क्योंकि बच्पन में ये दोनों मतलब मालती और लेखक जो है बच्पन दोनों ने साथ में ही बिताया है मतलब कि दोनों साथ में खेले हैं बड़े हुए हैं ठीक है तो इसलिए इन्होंने बच्पन साथ में बिताया है इसलिए लेखक करते हैं कि मैं शकी कहना यहाँ ज़्यादा पशंद करूंगा और जब बचपन की स्थितियों से वो तूलना करते हैं कि बचपन में वो कैसी थी तो लेखक कहते हैं कि बचपन में तो वो वाचाल थी, बहुँ ज़्यादा बोलती थी, चंचल थी, स्थिर नहीं रहती थी, लेकिन आज जब मालती का विवा हो गया है, आज वो विवाहीता है, आज वो एक बच्चे की मा है, तब इस्थिती क्या है, कि वो जो है एकदम से ख हामोस हो गई है, पता नहीं उसकी चंचलता, उसकी वो वाचालता, पता नहीं कहां चली गई, क्या साधी के बाद लोग इतना बदल जाते हैं, ठीक है, लेखक मासूस करता है कि वो जब आता है तो एकदम से जैसे पहले बातचित करती थी, वो बातचित भी नहीं करती है, स्थितियां एकदम से बदली हुई होती है, वो कुछ कहना भी चाहती है, लेकिन कुछ कहना ही पाती है, लेखक समझ नहीं पाता है कि पता नहीं क्या स्थिति होती है, और उसका जो पती है, मालती का जो पती है, ठीक है न, वो एक डॉक्टर है, और वो एक मतलब की बिमारी होती है ठीक है जिसका नाम है ग्रै ग्रीन ठीक है आप से क्वेशन भी पूछा जाएगा कि ग्रै ग्रीन क्या है तो आप लिख सकते हो कि काटा के चुबने पर जो है जब काटा चुब जाए और उसे नहीं निकाला जाता है तो क्या होता है वही उस इस्थिती पर क्या होता है कि घाव बन जाता है ठीक है और वही जो है आपको अधिक दिन जब रह जाता है तो वही आपको बिमारी हो जाती है और उसी बिमारी को कहते हैं ग्रै ग्रीन ठीक है तो ऐसा लगता है कि मालती को भी एक मतलब एक ही तरीके की ये चीजों की क्या हो गई है एक बिमारी हो गई है वो मतलब कि उसकी पहले की सारी परिस्थितियां जो है बदल गई है अभी की जो परिस्थितियां है उस पे इतना हावी है कि वो कुछ कहना चाहती भी है तो नहीं कह पाती है एक ऐसी लड़की जो बहुत ज़्यादा चंचल थी कुछ भी मतलब देखो एक चीज होता है भाई कि जो वाचाल होते हैं न जो ज़्यादा बोलने वाले लोग होते हैं वो अपने भीतर कुछ रख नहीं पाते हैं ठीक है न यह उनके साथ एक पड़ेसानी होती है तो वही लेखक कहते हैं कि आज उसकी स्थिती ऐसी हो गई है कि वो बस भर दिन काम करती है बच्चे की देखवाल करती है पती का इंतजार करती है बस रोज का उसका यही जीवन रह गया है चैप्टर रोज इसलिए लिखा गया है कि उसका जीवन सिमट गया है चैप्टर का नाम पहले जो है यह ग्रेग्री नहीं था चैप्टर का नाम ठीक है बाद में लेखक ने इसको खुद जो है कि यहाँ पर पता नहीं किस तरीके का प्रभाव उसको पड़ा है उसके उसके उपर ठीक है किस तरीके का मतलब वातावरन ने उसके उपर प्रभाव डाला और इस प्रभाव को लेखक ने बड़ी ही कुशलता के साथ इस चैप्टर में व्यक्त किया है उस प्रभाव को दिख बिताती है ठीक है उसका पुत्र जो है बीमार होता है कमजोर होता है सरीर से वो हर समय या तो रोता है नहीं तो सोयता रहता है ठीक है इस्थिती ऐसी होती है और मालती जो है वो दिन भर मतलब कि एकदम शुबह से लेके रात के ग्यारा बज़े तक वो घर के काम करती रहती है शुशू का देखबल करती है बच्चे का देखबल करती है इसी में बिजी रहती है ठीक है एकदम से उसकी पूरी जिन्दगी ही बदल गई है ठीक है और वो ऐसा लगड़ा है कि जैसे वो जो है एकदम उब गई है उदास है और किसी भी तरीके से इस उबाउं और उदासी ब हम लोग जो है middle class family से आते हैं ठीक है मैं आता हूँ middle class family से ओके और मध्यम बढ़गी ये परिवार में हमारे समाज में जो है घरेलू परिस्थितिया क्या होती है एक इस्तरी के जीवन की मनोदसा क्या होती है इसी चीज को दिखाने का प्रयास लेखक ने इस chapter में किया है तो आ आसा करता हूँ ये chapter आपको समझ में आया होगा